Hello and welcome back to channel Vasan guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो बड़ा ही हेल्पफुल रहने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bsc nursing के admission process के बारे में। तो इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। Welcome back to channel Vasan guys. तो हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं bsc nursing के admission process के बारे में। तो दोस्तों अगर आपको bsc nursing को admission लेना है तो bsc nursing को admission लेने के लिए आप एक science stream से होने काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इसका अगर आप admission या फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें तो उसके अकॉर्डिंग आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश इन चार सब्जेक्ट्स को मिलाकर आपका जो एग्रीगेट स्कोर होता है या फिर एग्रीगेट मार्क्स होता है वो 45% से ज़्यादा, मतलब मिनिमम 45% आपके मार्क्स इन चारों सब्जेक्ट्स को मिलाकर होने चाहिए। तो ये एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। सेकेंडली अगर एज फैक्टर देखा जाए तो आपका age should be from 17 years to 35 years, इनमें जो कैटेगरी वाइज जो है वो रिजर्वेशंस होता है। उसके बाद जो एंट्रेंस एग्जाम होती है उसके अकॉर्डिंग, मतलब एंट्रेंस एग्जाम के मेरिट के ऊपर ही आपको admission milta hai bsc nursing के लिए। उसके अलावा कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है, कुछ डीम्ड कॉलेजेस है जो जिनके अपने खुद की डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है, तो वहाँ पर एडमिशन्स मैनेजमेंट कोटा में थ्रू होते हैं या, या फिर डायरेक्ट admission होते हैं विदाउट एनी नीट या फिर विदाउट एनी सीईटी। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में अपने जो डीम्ड यूनिवर्सिटी है उनके अपने एंट्रेंस एग्जाम होती है तो उनके अकॉर्डिंग उनके एडमिशन्स होते हैं। लेकिन ज़्यादातर आपको अगर bsc nursing में admission लेना है तो विदाउट एंट्रेंस एग्जाम आपको admission नहीं मिलता। अगर आपको admission लेना है then entrance exam is compulsory. तो ये कुछ चीज़ें हैं जो bsc nursing को admission लेने के लिए आपको ध्यान में रखनी ज़रूरी है, उसके बाद आपको admission मिल सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आपने INC के कुछ गाइडलाइंस देखे तो INC ने अपना जो सिलेबस है bsc nursing का वो चेंज किया है। तो उस नए सिलेबस के according arts, science, humanities, commerce वाले लोग भी bsc nursing को admission ले सकते हैं। तो इस नए सिलेबस के अकॉर्डिंग जो admission process है वो भी चेंज हुआ है। तो वो admission प्रोसीजर, वो प्रोसेस क्या होगा या फिर क्या है वो हम इस वीडियो में देख रहे हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि जो भी स्टूडेंट bsc nursing को admission लेना चाहता है, he should be either from science, humanities, arts, commerce, किसी भी stream से अगर वो हो तो उसको अपने जो कोर सब्जेक्ट है या फिर जो सिलेक्टिव इलेक्टेड सब्जेक्ट्स है, एकेडमिक सब्जेक्ट्स है, उनको मिलाकर उनका जो एग्रीगेट स्कोर है उसका एग्रीगेट स्कोर होना चाहिए minimum 45%। Plus individually English pass भी करना चाहिए। मतलब science से हो, ह्यूमैनिटीज से हो, arts से हो या फिर commerce से हो, किसी भी साइड से आप आते हो, आप bsc nursing को admission तब ले सकते हैं अगर आपने आपके कोर सब्जेक्ट्स में या फिर आपके एकेडमिक सब्जेक्ट या फिर जो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स होते हैं उनमें 45% स्कोर, एग्रीगेट स्कोर उनका 45% हो और सेपरेटली इंडिविजुअली अगर आपने इंग्लिश पास किया हो तो इससे आप admission, मतलब ये एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप एलिजिबल होते हो।
सेकेंड थिंग, जिस भी कॉलेज से आप टेन प्लस टू करने वाले हो वो एक कॉलेज, वो इंस्टीट्यूशन स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिकग्नाइज्ड होना चाहिए। तीसरी चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग बताई गई है, वो है कि जो भी ए एन एम से फिर आर एन एम से वो भी इसमें एलिजिबल हो जाते हैं। अब वो किस तरीके से एलिजिबल हो जाते हैं, क्या प्रोसेस है, इसके बारे में आपको जब admission process स्टार्ट होगी तभी पता चलेगा। लेकिन जो अगर आपने नया सिलेबस देखा है bsc nursing का INC के द्वारा, तो वहाँ पर आपको ये पढ़ने को मिलेगा कि जो भी ए एन एम से, आर एन एम से, वोकेशनल, उन्हें भी bsc nursing को admission मिल सकता है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये कि जो भी admission आपका होने वाला है वो होगा एक एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पर। मतलब आ, अगर आपको bsc nursing को admission लेना है तो उसके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम फेस करना होगा, उसके बाद ही आप admission ले सकते हो। तो अब इस एंट्रेंस एग्जाम का मतलब ये जो नया फेज़ है उस नए एंट्रेंस एग्जाम का या किस तरीके से ये एंट्रेंस एग्जाम होगी, कौन से सब्जेक्ट्स होंगे, कितने मार्क्स की होगी, अगर आपको ये जानना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। इस पर भी हम सेपरेट वीडियो बना सकते हैं, या फिर आप मुझे Instagram पर डीएम कर सकते हैं। मेरा Instagram हैंडल आपको स्क्रीन पर मिल जाएंगे, वहाँ पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बारे में मैं आपको वहाँ पर जानकारी दे सकता हूँ। अगर आप चाहते हो वीडियो बनाना तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बता सकते हो। तो bsc nursing को admission लेने के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देने ज़रूरी है। तो ये नीट हो सकती है, सीईटी हो सकती है। इंडिया में bsc nursing के कौन से कौन से एंट्रेंस एग्जाम होते हैं या फिर हेल्ड किए जाते हैं, उन सभी एंट्रेंस एग्जाम की लिस्ट के बारे में हमने एक वीडियो बनाया है। उस उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वो वीडियो एक बार आप देख सकते हो। तो अब ये जो एंट्रेंस एग्जाम होगी उस एंट्रेंस एग्जाम में क्वालिफाई करने के लिए आपको एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट होने चाहिए। अगर आप उस एंट्रेंस एग्जाम में आपका स्कोर फिफ्टी परसेंट रहता है then you are qualified. Minimum qualifying score है fifty percent in the entrance exam. और ये जो एंट्रेंस एग्जाम है वो आइदर स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये एग्जाम्स कंडक्ट की जाएंगी। Next thing, next admission criteria ये है कि जो आपका कैंडिडेट होगा जिन्हें bsc nursing को admission लेना है, ही और she should be medically fit. आपको आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट वहाँ पर सबमिट करना होता है कॉलेजेस में। ये एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है admission के लिए। And the other thing is that a candidate should be admitted once in a year. इसके अलावा काफ़ी रिजर्वेशन पॉलिसीज भी है। हमने जैसे हमने देखा कि कैंडिडेट मेडिकली फिट होना चाहिए, तो फिर अगर कोई डिसेबल कैंडिडेट है जिन्हें bsc nursing करना है, bsc nursing को admission लेना है, तो थ्री परसेंट रिजर्वेशन उनके लिए भी रखा गया है। अगर उनकी एबिलिटी फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट तक ट्यून है, then they they can be considered, then they can take admission for BSc nursing. उसके अलावा uh, अगर कोई भी कैंडिडेट जिन्हें कलर ब्लाइंडनेस है, उनको अगर वो कोई करेक्टिव कॉन्टैक्ट लेंसेज यूज़ करते हैं या फिर स्पेक्टेकल्स यूज़ करते हैं, तो उस कंडीशन में उन्हें admission मिल सकता है। तो ये सभी admission प्रोसीजर है बीएससी। अगर इस entire प्रोसेस को ब्रीफली बताऊँ तो काफ़ी सिंपल प्रोसेस है। पिछले जो ओल्ड प्रोसेस थी और ये जो नई प्रोसेस है इसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं। इसमें बस एक ही चीज़ चेंज हुई है, ये कि पहले जो होता था बस science stream के ही admission ले सकते थे, लेकिन अभी जो नया सिलेबस आया है INC के द्वारा, उसके according science, humanities, commerce, arts वाले भी bsc nursing को admission ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब arts वाले, ह्यूमैनिटीज़ वाले, commerce वाले, इनको admission मिलेगा या फिर मिल रहा है या नहीं, इसके बारे में अब जब admission process स्टार्ट होगी उसके बाद ही समझ में आएगा। ये जो नया admission process है इससे इम्प्लीमेंट कब किया जाएगा या फिर इसका इम्प्लीमेंटेशन कब होगा, इसके बारे में हम जब वो इम्प्लीमेंट किया जाएगा या फिर ये जो प्रोसेस स्टार्ट होगी, admission process स्टार्ट होगी, तभी इसके बारे में कहा जा सकता है। लेकिन जो नया admission process है वो कुछ इस तरीके से है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपको हेल्प किया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसके अलावा अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, कोई भी डाउट पूछना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। Instagram हैंडल आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.